लेकिन दूसरे खबरों वाले शेयर्स कौन से रहेंगे?
जी बिल्कुल आशीष, खबरों वाले शेयर्स थोड़े अब कम हो चुके हैं। मंडे को हमें बहुत खबर वाले शेयर्स मिले थे, लेकिन अभी भी तीन चार अहम जो है स्टॉक्स है जिस पे फोकस रहेगा। सबसे पहला है श्रीराम फाइनेंस, यहाँ पे पॉजिटिव इंपैक्ट देखने मिल सकता है। पूरी अपनी इंटायर 84% स्टेक की बिकवाली करेंगे श्रीराम हाउसिंग फाइनेंस में। अब वो उनकी आर्म है जिसका जो वैल्यू है 4600 करोड़ का ऑलमोस्ट आ रहा है। वारबर्ग पिंकस को दे रहे हैं। वारबर्ग पिंकस एक बहुत बड़ी प्राइवेट इक्विटी फंड है और यहाँ पे एनालिस्ट का मानना है कि जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है कंपनी को फ़ायदेमंद है, यानी कि वैल्यू एक्रेटिव है, मानी श्रीराम फाइनेंस के लिए पॉजिटिव रह सकता है। ये डील की अगर बात करें डिटेल में तो 2.4 times price to book ratio F Y twenty six के नंबर्स पे आया है। वेदांता भी फोकस में रहेगा, यहाँ पे वो कंसिडर करेंगे फंड रेजिंग इक्विटी के जरिए। अब ये आपका एफ पी ओ हो सकता है, राइट्स इशू हो सकता है या और भी अन्य अत्यादि वे से देखने मिल सकता है, जो मई 16 को ये इंपॉर्टेंट जो है मीटिंग रहेगा। तीसरा स्टॉक रहेगा अनंत राज। ये स्टॉक हमने ईटी now स्वदेश में पहले ही बता दिया था आपको, जहाँ पे रियल एस्टेट और डेटा सेंटर दोनों का थीम चल रहा है और अब जो है इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्ट भी आने लगा है। एक्सिस म्यूचुअल फंड ने 0.76% स्टेक की जो है बाइंग की है। कल ब्लॉक डील डेटा में उनका नाम आया है और अभी भी ग्रॉसली अंडर ओन्ड कंपनी है म्यूचुअल फंड्स का। यहाँ पे सिर्फ 1.21% स्टेक मार्च क्वार्टर में देखने मिला है। हिंडाल्को भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे एजेंसी से आ रहे हैं रिपोर्ट की नोवेलिस जो उनकी यूएस आर्म है वो अपनी प्लान्ड यूएस आईपीओ लॉन्च कर सकती है वो कंप्लीट करने के लिए सोच जून तक, और जो आईपीओ साइज़ है वो लगभग 1.2 बिलियन डॉलर्स का, यानी कि 10,000 करोड़ के ऊपर का रह सकता है। दो अहम कॉन कॉल भी हुए थे। यूपीएल के नतीजे तो बहुत स्ट्रांग आए थे, तो स्टॉक में अच्छी तेज़ी कल देखने मिली थी। कॉन कॉल में दो बात सामने आती है। यहाँ पे उन्होंने कहा कि लगभग 300 मिलियन से 400 मिलियन की ऑपरेटिंग कैश फ्लो वो जो है जनरेट करेंगे डॉलर टर्म्स में, और इसको जो है डेट रिडक्शन के लिए यूज़ किया जाएगा। वही एबिटा की जो नॉर्मलाइजेशन से आने वाले सालों में देखने मिल सकती है। जोमैटो के भी नतीजे की बात करें तो यहाँ पे कॉन कॉल में दो अहम बात आई है। मार्जिन इंप्रूवमेंट जो है आगे जाते हुए देखने मिलेगा हाइपर प्योर सेगमेंट के, और जो ब्लिंकिट का उनका जो आगे का ग्रोथ है ब्रेक इवन, उसमें थोड़ा और समय लग सकता है, और जो री इन्वेस्टमेंट होगी वो एबिटा न्यूट्रल रहेगी, स्पेशली क्विक कॉमर्स को लेके। तो क्विक कॉमर्स में एक्शन बहुत देखने मिला और बाजार को उनकी कमेंट्री का ही वेट कर रहे थे और ये उन्होंने अच्छी कमेंट्री दी है। आखिर में कोचिन शिपयार्ड भी फोकस में रहेगा। उनको यूरोपियन क्लाइंट के जो वेसल की एक ऑर्डर है 500 से 1000 करोड़ के बीच एक बड़ी ऑर्डर भी मिली है, तो यहाँ पे स्टॉक में थोड़ी मोमेंटम देखने मिल सकती है। But overall Shriram housing finance और वेदांता और अनंतराज इन स्टॉक्स पे ज़्यादा फोकस रखिएगा।